हेलो फ्रेंड्स नवरात्रों मैं आपका मेरी वीडियो पर फिर से स्वागत है तो मैं आपके लिए स्वांग के चावलों के पुलाओ की रेसिपी लेकर के आई हूँ देखिए यह सबजिया लिए हमने बीन्स आलू टमाटर और हरी मिर्च इनको दो करके अच्छे से काट लेना है बरी करके और उसके बाद हम सामक के चावल लेंगे एक टोरी तो देखिए चावल जो है हमने पांच मिंट के लिए भी गोने है तो मैंने उस उनको भी गो दिया ह अब हम इनको एक कुकर में ओएल लेंगे और आप अपने हिसाब से डाली जीए काम जाएदा खाते हैं तो उस हिसाब से देख लीजिए गप और उसके बाद जीरे का तड़का लगा करके मैंने मिर्च हरी मिर्च डाल दिया और टमाटर डाल दिया तड़के में तो जो तड़का लगाया था उसमें हमने सब्जिएं कटी डालनी है आलू और बीन्स डालने के बाद उनको अच्छे से हिलाना है ताकि इनमें तड़के का असर हो जाए और उसके बाद हम पांच मिंट के लिए इनको ढख देंगे ताकि सब्जिएं जो हम थोड़ी सॉफ्ट ह मिलाने के बाद हम इनको पांच मिंट के लिए डखेंगे तो देखेंगे तो यह थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है कुछ इस तरह से दिखेंगे और अब इनमें हम धनिया पाउडर लाल मिर्च आप कम जादा देख सकते हैं जितना स्पाइसी चाहिए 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 दाल दो आपको और ऊसके बाद मैंने इस वे खोड़ी सी सोया भी डाल लीए मिठी सोया और गरम वे आपको एक्ष़क जाओं को मिक्स कर रहे हैं ताकि मैं मिक्सके राही है मसालों का सब्सक्राइब शाहिए पुलाओ जो है तो शाओं कुछ यहा पुलाओ समॉक्छ घ्राव जाए, तो भून्हें आपंजी लाव को, तो अब पर जाए, तो सब्सक्राओं को, देखिए अब को देखिए इसमे पानी यह टालनाए, जितनी जुरूरत है, ज्यादा पानी यह टालनाए, नहीं तो बहुत चाहब्लों को देखिए, एक शीटी लगाने के बाद, ज अप्लाओ जो है रेडी हो चुका है हमारा अप्लाओ आप इस पुखाईए एंजोई कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हैपी नवरात्तरा टो अल थैंक यू अब्रिवन